भाई ऐसा लगता है कि रियाल मैड्रिड को छोड़ने के बाद ना भाई क्रिस्टियानो रोनाल्डो की किस्मत तो भाई सही में एक डाउनफॉल, एक डाउन ट्रेंड पर है। और कल की अगर हम मैच की बात करें ना तो I think ये किसी भी किस्मत या फिर अगर हम बात करें किसी के भी लक का ना एक मौकरी है भाई। लाइक डेफिनेटली I think यहाँ पर मैं इस क्रिस्टियानो रोनाल्डो के रेफरेंस से ही यहाँ पर सिर्फ नहीं बात करने वाला कि क्यों अल नसर जो हारी वो कितना अनलकी है, उसके लिए कितना नहीं है, कितना ये है, बट ऑब्वियसली यहाँ पर थोड़ा सा बायस तो रहेगा ही। लेकिन भाई कल का गेम मजाक था, टैक्टिकल लेवल पे तो था ही था, लेकिन भाई अगर आप इसको एज अ रोनाल्डो फैन देख रहे हो या फिर एज अ, ठीक है आप एक सऊदी लीग से एक्सपेक्ट करते हो कि वो यहाँ पर एएफसी Champions League में यहाँ पर एक अच्छा परफॉर्मेंस पुट करेंगे, तो it was a mockery भाई, मजाक चल रहा था। और शर्म आनी चाहिए मतलब सऊदी लीग को, इस सऊदी इस क्लब को कि भाई इतना पैसा खर्च करने के बाद और इतने बड़े बड़े स्टार लेने के बाद भी यहाँ पर इस तरह की परफॉर्मेंस डाली है। मतलब डेढ़ घंटा उसके ऊपर से यहाँ पर इतने गोल, ऑब्वियसली यहाँ पर चार तीन तो सब सही था, लेकिन उसके ऊपर यहाँ पर जिस लेवल का पेनल्टी शूट आउट में हंगामा घटा है ना, that was amazing. देखो यार क्रिस्टियानो रोनाल्डो का अगर हम इस सीजन की बात करें तो second season with Al Nassr सिर्फ एक ही रास्ता था यहाँ पर इसको सक्सेसफुल दिखाने का, और वो ये था कि आप एएफसी Champions League जीतो। और सही में जब आप एएफसी Champions League का जब पूरे स्क्वाड को आप देखोगे, सारी टीम्स को आप जब टटोलना कोशिश करोगे तो आपको पता चलेगा कि सिर्फ अल हिलाल एक ऐसी टीम थी जिसके लिए स्टैटिस्टिकली और हिस्टोरिकली अगर हम रिसेंट ट्रेंड की बात करें तो आपको डरना बनता है, और डरना ही नहीं बनता, आपको पता है कि आपकी फटी पड़ी है। लेकिन यहाँ पर अल एन की बात करें तो भाई यूएई की इस टीम से पहले लेग में वहां पर ये हार के आ गए थे वन जीरो की स्कोर लाइन से, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो लगभग नाइन्टी परसेंट कंफर्म था कि अल नसर कम बैक कर देगी। इतनी शीयर क्वालिटी है, इतना यहाँ पर बड़े बड़े प्लेयर्स हैं। मैच स्टार्ट होता है और मैच एक तरफा होना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन एक तरफा किस सेंस में? एक तरफा यहाँ पर आप कह सकते हो कि अटैक और एक तरफा यहाँ पर गोल थ्रेटनिंग में, लेकिन ऐसा कुछ कन्विंसिंग नहीं हो रहा था। एक तरफा आप एफर्ट्स के नंबर दे सकते हो, एक तरफा आप कन्विंसिंग के नंबर नहीं दे सकते कि यहाँ पर जो चीज़ अल नसर करने की कोशिश करी थी वो उसको काफी सही तरीके से कर रही थी, क्योंकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो रहा था। लाइक डिस्पाइट अगर हम स्टैट्स की बात करें तो इक्यावन पोजीशन यहाँ पर अल नसर की बात थी, उनचास परसेंट उनके पास थी। किस मैच के किसी भी मोड में आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि Al Nassr just almost goal score करने वाली है, अल नसर अभी कम बैक कर देगी। ये ना ही आपको वन जीरो पे लगता है जब यहाँ पर अल ऐन ने गोल मार दिया, ना ही आपको वन वन पे लगता है, ना ही आपको टू वन पे लगता है जब यहाँ पर ओतावियो ने गोलकीपर को फोर्स करा एक एरर करने के लिए। आपको मैच के किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे ये लगता ही नहीं है कि अल नसर एक्चुअली में बेटर टीम है। अल नसर में क्रिस्टियानो रोनाल्डो वगैरह प्लेयर्स हैं और अल नसर में यहाँ पे एक वो क्वालिटी है। और ये अल नसर की टीम को हम एएफसी Champions League में ऐसे खेलते हुए देख रहे हैं। और कुछ हम लोग बात कर रहे थे कुछ टाइम पहले कि क्या इनको champion league, UEFA champion league में मौका मिलना नहीं, नहीं मिलना चाहिए भाई, इनको इनको मैच देखना भी नहीं मिलना चाहिए।
अल नसर के गोलकीपर ने जो गलती करी, उसके बाद पेनल्टी शूट आउट में यहाँ पर ओतावियो ने मिस किया और यहाँ पर अगर हम बात करें ब्रोजोविच ने मिस किया। गेम के मैं अगर सादियो माने की मैं बात करूँ, पता नहीं सादियो माने के रिगार्डिंग तो मैं पता नहीं कब से कहता हुआ आ रहा हूँ कि भाई वो क्या खेलना भूल गया है या वो हो गया है, क्या हो गया है, इतना जो सडन डाउन ट्रेंड आया है। उसके बाद लोग कहते हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, अभी उसकी रोनाल्डो की परफॉर्मेंस को भी थोड़ा टटोल लेंगे क्योंकि रियलिटी चेक तो वहां पे भी होना चाहिए। रोनाल्डो थर्टी नाइन का है, सादियो माने थर्टी वन का है, आठ साल का फर्क है, समझ रहे हो। और सादियो माने सीधा लिवरपूल बायर्न, मतलब बहुत बड़े क्लब से स्विच करके आया, तो जो जो ऐसा नहीं है कि पहले बायर्न चला गया फिर एवर्टन है, फिर ऐसे करते करते वो सऊदी क्लब आया। तो यहाँ पर जो परफॉर्मेंस थी ना, अब ये देखने वाली बात है कि भाई क्या यहाँ पर जो मैनेजर है वो सैक होगा या नहीं होगा। अभी तक तो लगता है कि भाई क्रिस्टियानो रोनाल्डो का जो वीटो है वो नहीं लगा है। ऑब्वियसली वहां पर क्रिस्टियानो चा, चाहेंगे कि उनके पसंद का मैनेजर हो, लेकिन मेरे को लगता है मैनेजर वहां पर बना रहेगा। भाई I think ये ये सीजन तो फ्लॉप रहा है क्रिस्टियानो रोनाल्डो का हर एक एंगल से। लेकिन रोनाल्डो की खुद की परफॉर्मेंस की बात करें, इतना बड़ा मैच और यहाँ पर कमबैक की कोशिश थी, मतलब आप कह सकते हो कि पूरा प्लेटफॉर्म सजा हुआ था कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो एक बार फिर से ना ही सिर्फ सऊदी में, लोकल एशिया में, बल्कि पूरे यूरोपियन फुटबॉल अगर हम वर्ल्ड की बात करें वहां पर हेडलाइन बना सकते थे। और that is particularly तब जब यहाँ पर लियोनेल मेसी का इंटर मियामी में जो अभी सीजन चल रहा है वो काफी अच्छा चल रहा है, काफी स्टैटिस्टिकली काफी धमाकेदार है। ऐसे में क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने क्या उस अपॉर्चुनिटी को लिया? नहीं भाई, बिल्कुल भी नहीं। और ये चीज़ क्रिस्टियानो रोनाल्डो खुद को भी पता है। रोनाल्डो ने जब एक सौ अट्ठारह मिनट पे पेनल्टी स्कोर करके गोल स्कोर को बराबरी पे लेके आया था, उसने सेलिब्रेशन करने के साथ यहाँ पर अपोलोजाइज भी किया था। एंड that to देखो उसको पता चला कि यहाँ से अब जो क्वालिटी है पेनल्टी शूट आउट में, तो ऑब्वियसली यहाँ पर अल नसर में ब्रोजोविच था, ओतावियो था, क्रिस्टियानो रोनाल्डो था और यहाँ पर एलेक्स टेस था, तो ऑब्वियसली आप, आप एक्सपेक्ट करते हो कि पेनल्टी शूट आउट जीत लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता। क्रिस्टियानो रोनाल्डो के अगर हम चांसेस की बात करें, एक तो चांसेस उसने टीमो वर्नर, रोमेलू लुकाकू को भी you know Ronaldo Nazario बन जाए, वो ऐसा चांस उसने छोड़ा है। उसके अलावा भी यहाँ पर अगर हम क्रिस्टियानो रोनाल्डो के कल की परफॉर्मेंस की बात करें, वो भी बिलो एवरेज ही रही, बैंग एवरेज रही। पता है पॉइंट यही, इस टीम में ना आपको कैरेक्टर नहीं दिखता, इस टीम में आपको ये नहीं दिखता कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस तरीके से हेल्प कर रहा है, इस टीम में आपको ये नहीं दिखता कि ये टीम क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस तरीके से हेल्प करती है। ये टीम बहुत डिसग्रंटेड है, ये टीम बहुत ही ज़्यादा अनकैरेक्टरिस्टिक है। और पर्टिकुलरली मतलब क्रिस्टियानो रोनाल्डो के अगर हम बात करें कि लास्ट के कुछ अब टाइम बचा है, जस्टिफाइड नहीं है भाई, बिल्कुल भी। मज़ा ही नहीं आ रहा, मज़ा ही नहीं आ रहा। एज अ रोनाल्डो फैन मैं बता रहा हूँ, मज़ा ही नहीं आ रहा रोनाल्डो को इस अनकैरेक्टरिस्टिक टीम में आ देखते हुए। एंड कल की अगर मैं बात करूँ तो रोनाल्डो ने भी हगा ही है और रोनाल्डो ने अपने चांसेस को नहीं लिया, ये एक चीज़ उसको खुद को भी पता थी। बट I think ये सीजन तो डन एंड डस्टेड है, नेक्स्ट सीजन का देखना पड़ेगा। खैर इसी के साथ अगर बात करें यहाँ पर रियाल मैड्रिड से तो भाई रियाल मैड्रिड में अब ये मेरे ख्याल से एक नॉर्म ही बन गया है कि रॉड्रिगो का क्या फ्यूचर होने वाला है, रॉड्रिगो से क्या सवाल जवाब करना चाहिए और क्या नहीं है, उसका फ्यूचर रियाल मैड्रिड में या फिर कहीं और है। And with incoming Mbappe and incoming Endrick, अब ये सवाल ना मतलब आप इग्नोर नहीं कर सकते। देखो पिछले 11-12 गेम की बात करें तो रॉड्रिगो एक ड्राई स्पेल पे चल रहा है, एक भी गोल अभी तक नहीं आया है। ऐसे में यहाँ पर रॉड्रिगो के जो एजेंट्स हैं वो यहाँ पर इस चीज़ को लीक करते हैं या इंटरव्यू में बोलते हैं एथलेटिक से कि भाई हमारा जो प्लेयर है ना वो अपनी नेचुरल पोजीशन पे खेल ही नहीं रहा है। अब देखो ये बात तो सच है कि रॉड्रिगो अपनी नेचुरल पोजीशन पे नहीं खेल रहा है, लेकिन ये बात भी सच है कि अगर हम अपनी फ्रंट लाइन की बात करें तो रॉड्रिगो ही सबसे ज़्यादा वर्सेटाइल और सबसे ज़्यादा यहाँ पर डायनामिक प्लेयर है। तो लाइक एंसेलोटी उसकी वर्सेटैलिटी को काफ़ी ग्रांटेड लेता है, ये बात मानते हैं, लेकिन उसकी वर्सेटैलिटी है ही इतनी स्पेशल कि उसको किसी भी पोजीशन पे खिला दो, किसी भी वेव में खिला दो, वो यहाँ पर ढल जाता है। लेकिन ये बात भी सच है कि रॉड्रिगो जो ड्राई स्पेल आ रहा है वो खुद की खुद की इनकंसिस्टेंसी की वजह से भी आ रहा है। लेकिन अब मैं आपको एक बात ये भी सच बता देता हूँ कि रियाल मैड्रिड की अगर अपर हायरार्की की बात करें तो वो as as of now Rodrygo की प्लेस को या फिर उसकी इंपॉर्टेंस को कम नहीं आंकते। मेरे को लगता है कि वो, और ऑब्वियसली यहाँ पर अगर आप क्लोज सोर्सेज की बात करोगे तो as of now Real Madrid अगले सीजन पूरा देने वाली है रॉड्रिगो को अपने आप को प्रूव करने के लिए। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो जैसा मैंने मैं पहले भी एक पर्सनल प्रेडिक्शन करी है कि 2025 वो सीजन हो सकता है एंड का, जहां पर शायद से रॉड्रिगो एक मेक और ब्रेक वाली डील पे होगा, एक उस पॉइंट पे होगा जहां पर या तो उसने अपने आप को प्रूव कर दिया है या फिर कहीं ना कहीं वो हमारा मार्कस रैशफोर्ड निकल गया। खैर इसी के साथ अगर बात करें बार्सिलोना और मैनचेस्टर यूनाइटेड से, तो भाई कल बार्सिलोना के स्पोर्टिंग डायरेक्टर डेको यूनाइटेड के रिचार्ड नोट से मिले हैं, जो मोटो से मिले हैं, और भाई जिजांटे एफसी ने इस चीज़ को कंफर्म किया है। अब रिपोर्ट में एग्जैक्टली नहीं बताया गया कि ये दो लोग क्यों मिले थे, लेकिन यहाँ पर अगर हम कुछ अटकलें की लगाए बात करें, यहाँ पर कुछ रूमर्स की बात करें तो कुछ मल्टीपल डील्स की बात हुई है। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर फ्रेंकी डियोंग बार्सिलोना की तरफ से कि मैनचेस्टर यूनाइटेड क्या उसमें इंटरेस्टेड है या नहीं है। इसी के साथ मैनचेस्टर यूनाइटेड के पास एक ऐसा प्लेयर है जो कि है मेसन ग्रीनवुड, जिसको बताया जा रहा है कि भाई बार्सिलोना उसकी सर्विसेज लेने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड दिख रही है, और ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है कि भाई क्या वो ऐसा करेंगे या नहीं। पर ये देखने वाली बात है कि मैनचेस्टर यूनाइटेड फ्रेंकी डियोंग पे जाएगी एक बार फिर से, दैट्स समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग. इसी के साथ अगर मैनचेस्टर सिटी की बात करें तो सबसे बड़ी बुरी खबर ये आई है कि एडरसन भाई चार हफ्ते के लिए बाहर है। अब देखो ओर्टेगा बढ़िया है, लेकिन ऑब्वियसली वो यहाँ पर एडरसन को किसी भी एंगल पे रिप्लेस नहीं कर सकता और आर्सेनल के मैच को वो मिस करेगा, ये कंफर्म है। लेकिन इसी के साथ यहाँ पर अकांजी ने एक बार फिर से ट्रेंट आर्नोल्ड पे भाई डिग एम किया है और उन्होंने कहा है कि ट्रेंट आर्नोल्ड जो बंदा कभी चार पांच ट्रॉफी एक सीजन में जीता ही ना हो, उसको वो फीलिंग कैसे होगी। और तुमको पता है ट्रेंट ने जब से कहा है कि लिवरपूल के लिए कोई ट्रॉफी जीतना ज़्यादा मायने रखता है रादर देन सिटी, क्योंकि सिटी के पास पैसा वगैरह ये है, तब से कहीं ना कि मेरे को लगता है कि मैनचेस्टर सिटी ने ना खुला हाथ दे रखा है अपने प्लेयर्स को कि वो टोटली जाके बिल्कुल बैश ही कर दें।
कितनी लाइक आयरनी की बात है ना कि पेप गार्डियोला और यर्गन क्लॉप बिल्कुल अपने एक दूसरे को इग्नोर करके मतलब इन सारी चीज़ों को इग्नोर करके एक दूसरे को रिस्पेक्ट कर रहे हैं। एट the same time यहाँ पर हालैंड और अकांजी लेके लगे पड़े हैं यहाँ पर और बीबीसी चल रहा है ट्रेंट के साथ। But that's it for this episode guys I hope आपको एपिसोड पसंद आया और एपिसोड पसंद आता है एपिसोड को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।